मां अहिल्या की पावन नगरी इंदौर में MP News की तरफ से ताल गरबा महोत्सव आयोजित किया जा रहा है, जिसमें मुख्य अतिथि के तौर पर भाजपा के प्रदेश सह प्रवक्ता दीपक टीनू जैन शामिल हुए। उन्होंने कार्यक्रम की तारीफ करते हुए कहा कि भारतीय परंपरा के साथ आयोजित कार्यक्रम में संस्कृति की झलक देखने को मिल रही है। इंदौर के स्वच्छता में छक्का लगाने पर दीपक टीनू जैन ने कहा कि शहरवासियों और सफाई मित्रों ने मिलकर यह कर दिखाया। इन्हीं बातों के बीच भाजपा के प्रदेश सह प्रवक्ता दीपक टीनू जैन से खास चर्चा की हमारे संवाददाता धर्मेंद्र यादव ने।
ताल गरबा महोत्सव में जिस प्रकार से यहाँ पर जितने भी गरबे के प्रतिभागी हैं उनमें जो जोश देखने को मिल रहा है, पिछले काफ़ी समय से जिस प्रकार से कोविड के बाद यह जो पहला मौका है, जिस प्रकार से लोगों को उत्साह था, जो यूथ था उनको उत्साह था, उसी को देखते हुए सीधा हम बात करेंगे। हमारे साथ दीपक जैन जी मौजूद है और दीपक जी, काफ़ी ये जो यूथ है वो काफ़ी समय से इंतजार कर रहा था, क्योंकि हमारी जो संस्कृति है वो ऐसी एक संस्कृति है जिसमें हर प्रकार की चीज़ों को जो यूथ है वो बहुत जल्दी अपने हिसाब से उसको अपने अंदर उतार लेता है। तो क्या लगता है आपको ये यूथ का जो जोश है वो जो आपको देखने को मिल रहा है, तो क्या समझते हैं किस प्रकार से इस पूरे यूथ ने आज आने वाले समय के जो आने वाली जो पीढ़ी है उसको जागृत किया है?
सबसे पहले तो सबसे पहले तो मैं ताल गरबा महोत्सव के सभी आयोजकों को और स्पॉन्सर्स को बहुत बधाई शुभकामनाएं देता हूं कि एक पारंपरिक और शुद्ध रूप से भारतीय परंपरा को लेकर के जिस प्रकार का डांडिया यहाँ पर किया जा रहा है, रेसकोर्स रोड रेसकोर्स रोड नवदुर्गा मंडल और ताल गरबा मंडल, MP News और सभी को बधाई। और आपने बात की युवाओं की, तो निश्चित रूप से मैं जिस प्रकार से देख रहा हूँ यहाँ पर कि लगातार छः दिनों से जितना क्राउड शायद यहाँ पर है पूरे इंदौर में किसी गरबा पंडाल में या किसी स्थल पे नहीं है, क्योंकि शुद्ध रूप से पारंपरिक रूप से गरबा करने का ये उत्सव हम सब अभय प्रशाल में देख पा रहे हैं। और सिर्फ युवाओं को जिस प्रकार से यहाँ पर लाने के लिए नहीं, उन्हें एक इस बात के लिए भी जोर दिया जा रहा है कि आपको जिस परिधान में यहाँ पर आना है वो बहुत पारंपरिक हो और शालीन हो, इस बात का भी विशेष रूप से यहाँ पे ध्यान दिया जा रहा है। तो मैं पूरे आयोजकों को बधाई शुभकामनाएं देता हूँ और भक्ति शक्ति का यह आदि अनंता माँ दुर्गा का पर्व हम सबके लिए बहुत उत्साह और उल्लास लेकर आया है। और मैं माता से यही कामना करता हूँ कि सभी लोग सुखी रहें, प्रसन्न रहें, सभी लोग स्वस्थ रहें और जिसकी जो मनोकामना है माता इन नौ दिनों में उनकी भक्ति और शक्ति और जो त्याग तपस्या सब लोग कर रहे हैं, तप कर रहे हैं, बहुत सारे लोग कठिन तप कर रहे हैं, उन सबकी तप भी माता रानी के आशीर्वाद से सफल हो, यही मेरी कामना है।
स्वच्छ स्वच्छता में छठी बार इंदौर नंबर वन आया है, क्या कहना चाहेंगे इंदौर के लोगों को, क्योंकि जिस प्रकार से इंदौर के लोगों की मेहनत और उसके साथ सफाई कर्मियों की जो मेहनत है वो काफ़ी रंग लाई है। छः बार स्वच्छता में नंबर वन आना काफ़ी बड़ी बात होती है, तो किस प्रकार का संदेश रहेगा आपका पूरे शहर के लिए?
एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार छह बार शिखर पर बने रहना ये अपने आप में बहुत नहीं, बहुत बहुत बड़ी उपलब्धि है और सिर्फ ये संभव हो पाया है तो इंदौर के सफाई मित्रों के कारण और इंदौर की जो जागरूक जनता है उनके कारण कि पब्लिक पार्टिसिपेशन के बिना किसी भी अभियान को, चाहे कोई भी सरकार हो, किसी का भी प्रशासन हो, पूरा नहीं किया जा सकता। और इंदौर की जनता ने जो साथ दिया है वो अतुलनीय है, वंदनीय है, प्रणम्य है। इंदौर की जनता को मैं बहुत बधाई देता हूं कि इंदौर की जनता ने जिस प्रकार से जो शासन प्रशासन, माननीय प्रधानमंत्री जी ने लाल किले की प्राचीर से स्वच्छता का आह्वान किया, माननीय मुख्यमंत्री जी ने उस आह्वान को मध्य प्रदेश के प्रत्येक शहर नहीं, छोटे गाँव कस्बे तक ले जाने का काम किया और हमारे समस्त जनप्रतिनिधि, चाहे वो इंदौर के हो चाहे अन्य शहरों के, उन्होंने भी बहुत गंभीरता के साथ स्वच्छता के इस मिशन में अपने आप को लगा कर रखा और एक सामूहिक टीम वर्क के साथ, चाहे वो सफाई कर्मी मित्र हो, इंदौर की जनता हो, अधिकारी हो, जनप्रतिनिधि हो, एक टीम वर्क के साथ में इंदौर लगातार छठी बार नंबर वन आया है। और इंदौर सिर्फ अब कचरे का ही काम नहीं कर रहा है, सिर्फ कचरा सेग्रीगेशन का या उसी का काम नहीं कर रहा है, अब हम बायो डीजल, बायो सीएनजी के साथ में हम इंदौर में इलेक्ट्रिक वाहनों की भी संख्या बढ़ा रहे हैं, जिससे इंदौर की आबो हवा, अब जो हमारा नेक्स्ट प्लान है वो है कि इंदौर की आबो हवा, इंदौर की वायु, इंदौर की हवा शुद्ध रहे, पर्यावरण को शुद्ध रखे, उस और भी काम करने का पूरा नगर निगम और इंदौर के सारे जनप्रतिनिधि इस काम की और भी आगे लगे हैं। तो आने वाले समय में इंदौर की जो हवा है वो भी शुद्ध रूप से पूरी जनता को मिलने वाली, जनता के सहयोग से।
चलिए, तो इंदौर स्वच्छता में नंबर वन है, माँ की आराधना में भी नंबर वन है और उसी के साथ आने वाले समय में किस प्रकार से इंदौर इस दोनों ही तमगे को अपना सिरमौर बना के रखेगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल इंदौर के अभय प्रशाल से अरुण यादव के साथ धर्मेंद्र यादव, MP News, इंदौर।